वीडियो में आगे बढ़े उससे पहले मैं आपको बता दूं, आज की ये जो वीडियो है ये आप कहीं पर ढूंढ लीजिए, कोई आज तक ऐसी वीडियो बनाया ही नहीं पूरे यूट्यूब पर, क्योंकि इस वीडियो से ही आपकी परीक्षा में सारे के सारे प्रश्न आएंगे। एक भी ऐसा प्रश्न नहीं होगा इस वीडियो से जो बाहर का आएगा, हंड्रेड परसेंट गारंटी के साथ बोल रहा हूं। परीक्षा देकर आए हैं छात्र, काफी छात्रों ने बोला कि सर आपने जो बताया था वही प्रश्न आए हैं और सेम टू सेम आपकी परीक्षा कल परसों या फिर आने वाले दिनों में लगी है। आप चाहे दो हज़ार चौबीस में परीक्षा दे रहे हैं, चाहे पच्चीस में दे रहे हैं, चाहे जब दे रहे हैं, इसी में से प्रश्न आएंगे। एक भी मैं क्वेश्चन की बात कर रहा हूं, एक क्वेश्चन इस वीडियो से बाहर का नहीं आएगा। तो चलिए वीडियो को हम शुरू करते हैं। ये वीडियो जो है वो महासंग्राम रिवीजन क्लास होने वाली है। जो भी हमारे BA 1st year के First Semester के छात्र हैं जिनको कल परसों sociology की परीक्षा देनी है, उन्हीं के लिए महत्वपूर्ण है। तो चलिए हम बढ़ते हैं क्वेश्चन आंसर की सीरीज की ओर, जहां पर आपको मिलेंगे सारे के सारे क्वेश्चन जो एग्जाम में पिछले साल पूछे जा चुके हैं, जिस बार आपकी परीक्षा में आने वाले हैं, और उसका उत्तर ये नहीं कि सिर्फ क्वेश्चन क्वेश्चन दे दिया, उसका उत्तर भी हमने तैयार किया है सिर्फ और सिर्फ आपके लिए। कोई ऐसा है पूरे यूट्यूब पर या फिर कहीं पर जो आपको क्वेश्चन भी बताए, उत्तर भी बताए और आपको पीडीएफ भी दे और गारंटी भी ले कि हाँ यही प्रश्न आएंगे। है कोई नहीं है ना, तो हम आपको वो कार्य करके दिखा रहे हैं, ठीक है। बहुत ही हार्डवर्क लगती है। तो चलिए आते हैं क्वेश्चन पे। और एक मैं आप सभी के समस्त मॉडल पेपर प्रस्तुत करना चाहूंगा। ये अभी तीन दिन पहले ही ये पेपर हुआ sociology का 2024 में, ठीक है। तीन दिन पहले अभी ये पेपर हुआ 2024 का। इसमें वही सारे क्वेश्चन आए थे जो मैंने आपको दो दिन पहले बताए थे। ये उसी यूनिवर्सिटी का मॉडल पेपर है, देख लीजिए। प्रूफ के तौर पे लिखा है सेमेस्टर First Semester और 2023 24 24 का पेपर है, sociology सब्जेक्ट है। क्वेश्चन पेपर का नाम introduction to basic concept of sociology है। इसमें तीन प्रकार के क्वेश्चन पूछे गए थे, अति लघु उत्तरीय, लघु उत्तरीय, दीर्घ उत्तरीय। यही सारे क्वेश्चन मैंने पहले ही बता दिए थे कि यही आएंगे। एक भी ऐसा प्रश्न इसमें नहीं है जो मेरे मेरे द्वारा बताया गया ना आए, मतलब कि सभी के सभी मेरे द्वारा बताए गए प्रश्न आए थे और सभी के सभी उत्तर मैंने आपको भी बता दिए थे कि ऐसे ऐसे तैयार कर लीजिएगा। फाइनली पूरा का पूरा पेपर फंसा था, आप लोग समझ सकते हैं कि कितनी हार्ड वर्क करके मैंने वीडियो बनाई थी, ठीक है। और मैं आपको भरोसा दिला रहा हूं कि जो जो मैं प्रश्न आज बताने वाला हूं, अगर आपको इनको तैयार कर लेंगे तो आप पचहत्तर में से आप लोग सत्तर तो ला ही लाएंगे, पक्का है, ठीक है। तो चलिए क्वेश्चन आंसर पे आते हैं। पहला प्रश्न है कि संयुक्त परिवार यानी कि ज्वाइंट फैमिली जिसको इंग्लिश में बोलते हैं, ठीक है, तो संयुक्त परिवार किसे कहते हैं? बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन है ये। अभी जो मॉडल पेपर हम आपको दिखा रहे थे उसमें भी क्वेश्चन पूछा गया था, ये हमेशा आने वाला क्वेश्चन है, ठीक है। तो संयुक्त परिवार की परिभाषा लिखेंगे कि एक संयुक्त परिवार में तीन या तीन से अधिक पीढ़ियों के सदस्य साथ एक ही घर में, साथ साथ एक ही घर में निवास करते हों, उनकी संपत्ति सामूहिक होती है, वे एक ही रसोई का बना खाना या फिर भोजन करते हैं, सामूहिक सामूहिक पूजा में भाग लेते हैं और परस्पर किसी न किसी नातेदारी व्यवस्था से संबंधित होते हैं। तो इसका मतलब ये है कि अगर आपके परिवार में मान लीजिए आपके पिताजी के पिताजी, ठीक है, और आपके पिताजी, ठीक है, और प्लस आप, ठीक है, अगर ये तीन पीढ़ी आपके बाबा जी, पिताजी, आपके चाचा जी, दादाजी, ठीक है, ये लोग एक साथ एक ही घर में, ठीक है, निवास करते हों, ठीक है, और एक ही में सभी लोगों का एक ही रसोई में खाना बनता हो, ठीक है, और सभी की जो संपत्ति हो, एक कोई मुखिया हो, उसी के मतलब घर का एक कोई मुखिया बना दिया जाए, सब पे बराबर का सब लोगों का हक हो, एक साथ सभी लोग घर में पूजा करते हो, मान लीजिए कि पूजा आरती जो होती है सभी लोग एक साथ बैठ के करते हो, ठीक है, और प्लस रिश्तेदारी जो है, मतलब कि किसी के जो रिलेशन है किसी के, ठीक है, कोई किसी के मामा है, तो सबसे बराबर भेदभाव हो, ठीक है, नहीं कि ये इनके रिलेशन के हैं तो इनसे भेदभाव उस तरह गलत तरीके से करना चाहिए, फिर इनको अगर कुछ भी हेल्प करनी है तो कम करें फिर ज़्यादा करें, सभी के साथ बराबर व्यवहार करें, वो चाहे आपके दादाजी का कोई रिलेशन हो या फिर आपके पापा का हो या फिर आपका, ठीक है, आपके माताजी का हो, सबके साथ बराबर व्यवहार हो, ठीक है, तो उसे ही कहेंगे हम जॉइंट फैमिली। उसके बाद अगला पॉइंट यहाँ पर समझेंगे, ठीक है, कि संयुक्त परिवार के सदस्य परस्पर अधिकारों व दायित्वों को निभाते हैं। दुबे का कथन है, एक प्रमुख विद्वान है जिनका नाम है दुबे, इन्होंने कहा यदि कोई मूल परिवार एक साथ रहते हों और उनमें निकट संबंध हो, एक स्थान पर भोजन करते हों, आर्थिक इकाई के रूप में कार्य करते हों, तो उन्हें उनकी सम्मिलित रूप को संयुक्त परिवार कहा जाता है या फिर संयुक्त परिवार कह सकते हैं, ठीक है। यानी कि जो हमारे दुबे जी ही प्रमुख समाजशास्त्री हैं, इन्होंने कहा कि मूल परिवार एक साथ रहते हो और उनके निकट संबंध हो, मतलब कि बहुत ही निकटता हो, एक दूसरे से अच्छा भेदभाव हो, ठीक है, एक स्थान पर भोजन करते हो, जो फाइनेंशियल चीज़ें हैं उसमें सभी लोग सपोर्ट करें, कोई समस्या आए तो, ठीक है, ठीक है, तो उन सभी चीज़ों को सम्मिलित जो रूप होता है, यही सभी, ये सब चीज़ का जो सम्मिलित रूप होता है, इसी को हम संयुक्त परिवार कहते हैं। संयुक्त परिवार में दादा दादी, माता पिता, चाची चाचा, चचेरे भाई एवं उनकी पत्नियां व बच्चे, विधवा बहनें एवं बेटियां आदि शामिल होती हैं, ठीक है। ये है एक एग्जाम्पल और एक है उदाहरण, ठीक है, जिसको आप बोलते हैं हिंदी इंग्लिश में, ठीक है। तो इसका कहने का मतलब ये है कि संयुक्त परिवार वही जहाँ पर आपके, ठीक है, तीन पीढ़ियों के लोग एक साथ रहते हों, जैसे दादाजी, दा, दादी जी, माता पिता, चाची चाचा, भाई बहन, पत्नियां और उनके बच्चे और प्लस विधवा जो घर में है वो सभी एक साथ रहते हैं, उन्हीं को कहेंगे। ये क्वेश्चन गारंटी वाला फंसता हमेशा, तो ध्यान रखेंगे, ओके। अगला प्रश्न है कि विवाह का अर्थ बताइए, फिर विवाह की परिभाषा बताइए। और क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ध्यान से सुन लीजिए। तीन प्रश्न मैं बताऊंगा, तीनों में से एक पक्का का पक्का फंसेगा, सुन लीजिए ध्यान से। पहला क्वेश्चन इस प्रकार का पूछा जा सकता है आपकी परीक्षा में कि विवाह की परिभाषा बताइए, फिर विवाह का अर्थ बताइए, ठीक है। दूसरा क्वेश्चन हो सकता है कि विवाह की विशेषताएं बताइए, ठीक है। या फिर क्वेश्चन हो सकता है कि विवाह का उद्देश्य बताइए, विवाह के उद्देश्य बताइए, ठीक है। और चौथा एक और बन सकता है कि हिंदू विवाह के बारे में क्वेश्चन आ सकता है। इन चारों में से दो क्वेश्चन पक्के हैं, तय फंसेंगे फंसेंगे हंड्रेड परसेंट श्योर के साथ, ठीक है। तो पहले विवाह का अर्थ जानेंगे, फिर विशेषताएं, ठीक है, फिर आगे क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे। तो विवाह का शाब्दिक मतलब होता है ठीक है, जिसको आप लोग बोलते हैं, ठीक है, उ, ठीक है, उद्धव अर्थात वधू को वर के घर ले जाना। विवाह को परिभाषित करते हुए प्रमुख विद्वान लूसी मेर ने कहा है, विवाह की परिभाषा यह है कि, ध्यान से सुनेंगे, विवाह की परिभाषा यह है कि वह स्त्री पुरुष का ऐसा योग है जिससे स्त्री से जन्मा बच्चा माता पिता की वैध संतान माना जाए, ठीक है, उसे हम विवाह कहेंगे। इस परिभाषा में विवाह को स्त्री व पुरुष के ऐसे संबंध के रूप में स्वीकारा गया है जो संतानों को जन्म देते हैं, उन्हें वैध घोषित करते हैं तथा उसके फलस्वरूप माता-पिता एवं बच्चों को समाज में कुछ अधिकार एवं परिस्थितियां प्राप्त होती हैं, जिसे हम विवाह कहते हैं। विवाह की परिभाषा आप अपने अनुसार बना के भी लिख सकते हैं, पूरे नंबर मिलेंगे, कोई बात नहीं है, ठीक है। और एक विद्वान और है जिन्होंने कहा है कि जिन साधनों द्वारा मानव समाज यौन संबंधों का नियमन करता है उन्हें विवाह की संज्ञा दी जा सकती है, ठीक है। तो सिंपल सी परिभाषा इस प्रकार लिखेंगे। और विवाह के कुछ विशेषताएं हैं जिसको आपको ध्यान रखना है। विवाह की विशेषताएं ये है नंबर एक पे कि विवाह समाज, धर्म एवं कानून द्वारा स्वीकृत संस्था है। विवाह एक तरीके से संस्था है जो कि ये पूरी तरह धर्म, ठीक है, धर्म के, ए, मतलब कि धर्म के विरुद्ध नहीं है, ठीक है, धर्म के लीगल पॉइंट से है, प्लस कानून भी इसको स्वीकृत करता है, धर्म भी स्वीकृत करता है और समाज भी स्वीकृत करता है, ठीक है। तो ये इसकी प्रमुख विशेषता है, इस बात को ध्यान रखेंगे। विवाह का विशेषता ये है कि इसको धर्म भी स्वीकार करता है, कानून भी स्वीकार करता है और यानी आपका जो समाज है वो भी स्वीकार करता है, ठीक है, ये विशेषता हो गई। दूसरी हो गई कि विवाह द्वारा पति पत्नी को यौन संबंधों की स्थापना पर अधिकार प्राप्त होता है, यानी कि पूरा का पूरा अधिकार होता है कि वो किसी मतलब कि अपना रिलेशन बना सकते हैं। शादी से पहले आप लोग देखते हैं बहुत सारे गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड रहते हैं, ठीक है, तो वो एक अवैध तरीका है, लेकिन जब शादी हो जाती है तो वो पूरी तरह वैध है, अधिकार है। अगला जो पॉइंट है कि विवाह समाज की अनिवार्य एवं सार्वभौमिक संस्था है। अगर आप किसी समाज में रह रहे हैं, किसी भी धर्म में रह रहे हैं, तो विवाह एक अनिवार्य प्रोसेस है, अनिवार्य संस्था है, अनिवार्य रीति रिवाज है, ठीक है, जिसको आज नहीं तो कल करना ही करना ही पड़ता है, ठीक है। हालांकि कुछ लोग नहीं करते, उनकी बात अलग है, वो महान संत होते हैं, उनकी बात नहीं, लेकिन एक प्रक्रिया है और एक प्रोसेस है, ठीक है, और ये जरूरी और अनिवार्य प्रोसेस है, ठीक है, जिसको करना ही करना पड़ता है समाज में रहकर। ओके, तो इस प्रकार लिखेंगे। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। या फिर क्वेश्चन इस प्रकार आ सकता है कि हिंदू धर्म के विवाह के उद्देश्य बताइए, हिंदू में जो विवाह होते हैं उसके क्या उद्देश्य हैं। तो चलिए जानते हैं इसके बारे में। कुछ उद्देश्य है जिन पे हम फोकस करेंगे, बाकी कुछ पे नहीं फोकस करेंगे। तो पहला नंबर उद्देश्य ये होता है कि यौन संबंधी इच्छाओं की जो पूर्ति होती है, यानी कि जो रिलेशनशिप बनता है, संबंध बनते हैं, उसकी पूर्ति होती है। दूसरा है आर्थिक सहयोग मिलता है, फाइनेंशियल। देखिए कुछ बोलते नहीं कि जिसको आप लोग बोलते नहीं कि कुछ वहाँ से क्या मिल जाता है, दहेज जिसको बोलते हैं, प्लस दहेज तो एक है ही फर्स्ट नंबर पे, ठीक है, उसका सहयोग मिलता है आर्थिक में। और दूसरा ये हो जाता है कि अगर आप अकेले कमा रहे हैं, कल आपकी शादी हो गई तो आपकी पत्नी भी कहीं जॉब लग गई है, फिर कुछ आप बिजनेस शुरू करा दिए तो उससे क्या होगा, वो भी इनकम करेगी। तो आपका एक तरीके से जो फाइनेंशियली प्रॉब्लम है या फिर फाइनेंस आपका मतलब फाइनेंशियली जो आपकी कंडीशन है वो बहुत ही स्ट्रॉन्ग हो सकती है। तो इसका मतलब ये हो गया बच्चों का पालन पोषण, ठीक है, ये होता है उद्देश्य हिंदू विवाह का। तो ये कुछ प्रमुख उद्देश्य जिनको आपको ध्यान में रखना है, बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन है, हमेशा फंसता ही फंसता है, ध्यान रखेंगे। शिक्षा के उद्देश्य बताइए, लोग शिक्षा क्यों ग्रहण करते हैं? जैसे कि आप बीए कर रहे हैं या फिर आप पहले क्लास में अपना नाम लिखे थे, आपके माता पिता ने लिखाए थे, या फिर आप बीए कर रहे हैं, तो आपका इसका उद्देश्य क्या है, ठीक है। शिक्षा जो आप ग्रहण करते हैं, कहीं पर आप लोग कंप्यूटर कोचिंग करने जाते हैं, कहीं पर, ठीक है, आप किसी चीज़ की ट्रेनिंग लेने जाते हैं, या फिर आप लोग किसी कंपटीशन की तैयारी करने जाते हैं, क्लास लेने जाते हैं, तो उसका उद्देश्य क्या है, तो ध्यान से सुनेंगे। भाषा के लिखने, बोलने एवं व्याकरण तथा गणित का ज्ञान प्रदान करना, ये मुख्य उद्देश्य होता है शिक्षा का, ठीक है। तो भाषा कैसे पढ़ी जाती है, कैसे बोली जाती है, कैसे मतलब कोई चीज़ कैसे लिखा जाता है, इन सभी का ज्ञान होता, प्लस गणित का, वो जोड़ना घटाना भाग करना मल्, ठीक है, ये सभी चीज़ें सिखाई जाती हैं। ये होता है मेन उद्देश्य कि भैया शिक्षा का ये उद्देश्य ज़रूर है कि उसमें बच्चों को पढ़ाया जाए और उसको समझाया जाए, उसको लिखाने गतिविधियाँ बताई जाएँ, प्लस उसको मल्टीप्लिकेशन या फिर जो मैथमेटिक्स के जो चीज़ें हैं उनको अच्छे से, ठीक है, एक्सप्लेन करके उनको समझाई जाए, बताई जाए, तो ये होता है। दूसरा हो गया कि जटिल संस्कृत को समझने के लिए ज्ञान प्रदान करना। मान लीजिए कोई कोई हार्ड, ठीक है, जिसको बोलते हैं हार्ड, ठीक है, स्ट्रॉन्ग कल्चर, रीति रिवाज जो होते हैं उनको समझाया जाए, अच्छे से उनको ज्ञान प्रदान किया जाए जिनके बारे में उनको जानकारी नहीं, जिस भी कल्चर के बारे में। अगला है कि बच्चों को सामाजिक अनुकूल अनुकूलन की क्षमता पैदा करना, मतलब कि जिस भी समाज में रह रहा है, जिस भी रीति रिवाज, जिस भी रीति रिवाज में रह रहा है, जिस भी माहौल में बच्चा रह रहा है, उस तरह उसको ढालना, ठीक है, कि भैया आप समाज में रहते तो आप अच्छे से सभी के साथ अच्छे से बोलिए, अच्छे से पेश आइए, बड़ों का आदर करिए, रिस्पेक्ट करिए, गुरुजनों से प्रणाम करिए, उनका आदर सम्मान करिए, अगर कोई मिल रहा आपसे तो उसको सम्मान दीजिए, ठीक है। तो ये सब समाया सिखाया जाता है कि अगर आपके पड़ोस में कोई आपके दादाजी हैं, चाचा जी हैं, आपके पड़ोस में है कोई या फिर रिलेशन में कोई है, तो उन सब का रिस्पेक्ट करना, अच्छे से बात करना, ये सिखाया जाता है। सांस्कृतिक में सुधार एवं वृद्धि योग देन, वृद्धि में योग देना, मतलब कि कोई कल, मतलब कोई रीति रिवाज है, कल्चर जिसको बोलते हैं, ठीक है, और प्लस सुधार करना और उसको सुधार के साथ साथ उसमें और भी अच्छे तरीके से उस चीज़ को जान सके, अपने कल्चर को जान सके, उस चीज़ को बताना, ये होते हैं शिक्षा के उद्देश्य। कभी आप ज़िंदगी में भूलेंगे नहीं जिस जिस तरीके से हम आपको बता रहे हैं, ठीक है। अब अगला प्रश्न है कि शिक्षा होती है क्या भैया, तो शिक्षा होती क्या है? तो शिक्षा के बहुत सारे अनेक अनेक परिभाषाएँ हैं, ठीक है, जिनको आपको तैयार करना है, लेकिन भाई हम आपको थोड़ा सिंपल तरीके से बता दे रहे हैं, तो जो शिक्षा शब्द है ये ध्यान से सुनेंगे, संस्कृत के शिक्ष धातु से बना है। अगर कोई पूछे कि शिक्षा कैसे, शिक्षा शब्द है जो शिक्षा वर्ड है, इसकी उत्पत्ति कैसे हुई, कहाँ से हुई, तो आप सिंपल सा लिखेंगे कि शिक्षा शब्द जो है इसकी शुरुआत या फिर स्टार्टिंग या फिर इसकी उत्पत्ति संस्कृत के शिक्ष धातु से हुई है या फिर शिक्ष धातु से बना है, जिसका मतलब या फिर अर्थ होता है सीखना या फिर अध्ययन करना तथा ज्ञान ग्रहण करना। मतलब सीखना, अध्ययन करना और ज्ञान ग्रहण करना, ये होता है शिक्षा का मतलब। ध्यान से सुन लीजिए, सीखना, अध्ययन करना प्लस ज्ञान ग्रहण करना अपने पूरे बॉडी में, एक तरीके से माइंड में, दिमाग में, ठीक है। ठीक है, वेदों में शिक्षा शब्द का प्रयोग कई अर्थों में हुआ है, जैसे कि ज्ञान, बोध, विद्या आदि। शिक्षा का मतलब आप लोग, शिक्षा क्या होता है, ज्ञान प्राप्त, बोध कर सकते हैं, विद्या प्राप्त होती है, तो अलग अलग तरीके हैं एक ही पहलू के, ठीक है, कई सारे, एक मतलब एक आपने कहावत सुनी होगी कि एक ही थाली के चट्टे बट्टे वाला, ठीक है, तो मतलब कि मतलब एक ही है लेकिन अलग अलग नाम से संबोधित किए जाते हैं, ठीक है। तो सिंपल सी परिभाषा ऐसे लिखेंगे, बाकी आपको इसको बना बना के लिखना है, ठीक है, क्योंकि रट्टा मार के तो जाएंगे नहीं, समझ के जाएंगे तभी आपको हेल्प मिलेगी। उसके बाद शिक्षा की कुछ विशेषताएं हैं जिनके बारे में भी हम जान लेते हैं, ठीक है। तो शिक्षा का सबसे पहली जो विशेषता है वो है कि शिक्षा विकास की निरंतर चलने वाली सामाजिक प्रक्रिया है। मतलब जो शिक्षा है, ठीक है, ये हमेशा मतलब कि चाहे आज हम पढ़ रहे हैं, कल आप आ, हम पढ़ रहे हैं, आप पढ़ रहे हैं, कल आपके शादी होगी, आपके बच्चे होंगे वो पढ़ेंगे, फिर उनके बच्चे के बच्चे होंगे वो पढ़ेंगे। तो ये क्या है ना, शिक्षा जो है वो विकास जो इसका है वो निरंतर चलने वाली एक सामाजिक प्रक्रिया है, ठीक है। ये रुकने वाली चीज़ नहीं है कि आज आप पढ़ लें तो आपके बच्चे नहीं पढ़ेंगे, फिर उनके बच्चे होंगे उनके नहीं पढ़ेंगे, ठीक है। तो ऐसा नहीं है, आप पढ़ रहे हैं, कल के आपके बच्चे होंगे, शादी होगी तो फिर मान लीजिए कि वो पढ़ेंगे, फिर उनकी बच्चे शादी होगी, उनके बच्चे पढ़ेंगे। तो ये निरंतर चलने वाली प्रक्रिया है। शिक्षा अगला है कि शिक्षा के अंतर्गत कई गत, ठीक है, शिक्षा के अंतर्गत कई विधियां अंतर्निहित होती हैं। शिक्षा के अंतर्गत जो कई टाइप्स की, ठीक है, विधि होती हैं, मतलब लोगों को बताने के, समझाने की, ठीक है, वो अंतर्निहित होती, कुछ चीज़ें होती हैं कि उनको अलग-अलग माध्यम से, किसी शिक्षा को अलग-अलग माध्यम से सिखाया जाता है, ठीक है। जैसे कि कुछ चीज़ें होती हैं कुछ पढ़ा के सिखाई जाती हैं, कुछ चीज़ें होती हैं जो प्रैक्टिकली करके सिखाई जाती हैं, बताई जाती हैं, कुछ चीज़ें होती हैं जो ट्रेनिंग के दौरान बताई जाती हैं कि आपको ऐसे ऐसे करना है, ठीक है। तो इसकी बहुत सारी विधियां हैं। और अगला है कि शिक्षा की प्राप्ति से न केवल मनुष्य के व्यक्तित्व का लाभ होता है, साथ साथ शारीरिक की भी, बौद्धिक की एवं नैतिक की। अगर आपको शिक्षा का ज्ञान है, ठीक है, तो आप लोग अपना बॉडी अच्छे से मेंटेन कर सकते हैं, अपना माइंड का लेवल जो है वो हाई कर सकते हैं, और साथ साथ में और भी जो चीज़ें हैं उनको आप मैनेज कर सकते हैं अच्छे से। भाई अगर आपको शिक्षा आपको पता है कि भैया इस चीज़ से ये होता है, तो आप लोग अपने आप को एक परफेक्ट इंसान बना सकते हैं, वो चाहे फिजिकली हो, चाहे आपका माइंडली हो, या फिर फाइनेंशियली हो, ठीक है। अगर आपको शिक्षा का ज्ञान है, अच्छे से पता है, तो आप सौ रुपये को पाँच सौ बना सकते हैं। आप छोटे बिजनेस को जिससे आपको एक हज़ार महीना आ रहा है, ठीक है, उसको आप लोग शिक्षा के बदौलत या शिक्षा के ज्ञान की वजह से उसे आप दस हज़ार में कन्वर्ट कर सकते हैं मंथली में, ठीक है। मान लीजिए कोई आपकी दुकान है, उससे आप लोग मंथली मान लीजिए कि पाँच हज़ार की इनकम होती है, ठीक है, तो आपके पास शिक्षा है, नॉलेज है, तो आप पाँच हज़ार की जगह उसको कुछ दिन में ज्ञान उसमें अच्छे से लगा के, समझ के, कहीं पे ज्ञान ग्रहण करके और भी अच्छे तरीके से उसको मतलब अपने ज्ञान को पॉलिश करके आप उसको दस हज़ार बना सकते हैं, ठीक है। भाई हम बिजनेस को इंक्रीमेंट करेंगे और तरीके से फैलाएंगे, तो ये होती चीज़ें, ओके। बाकी नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सामाजिक प्रक्रिया से आप क्या समझते हैं, ये भी पॉपुलर क्वेश्चन है, हमेशा तो नहीं आता लेकिन कई परीक्षाओं में फंसा है, इसलिए थोड़ा इसके बारे में भी पढ़ लेंगे, सामाजिक प्रक्रियाओं के बारे में, इसके बारे में आप तैयार कर लेंगे, इस पर ज़्यादा हम फोकस नहीं करेंगे, ठीक है। हम बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। सहयोग वाला क्वेश्चन, ये भी जो ऊपर पेपर मैंने आपको मॉडल पेपर दिखा रहा था, अभी अभी जस्ट जो ऊपर दिखा रहा था, उसमें क्वेश्चन पूछा गया था सहयोग के बारे में कि सहयोग पर, मतलब सहयोग के बारे में एक संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए, ठीक है। तो उसमें पूछा गया था क्वेश्चन, और देख लीजिए ये आपको मैंने पहले ही बता रखा था कि ये क्वेश्चन आएगा, और देख लीजिए प्रूफ है आपके समझ, हम कोई भी चीज़ ऐसे नहीं, हम प्रूफ के साथ लाते हैं, ठीक है, प्रूफ के साथ लाते हैं, हम हवा हवाई में बात नहीं करते हैं, ठीक है। इस बात को ध्यान रखेंगे आप सभी, जितना कहते हैं उतना करते भी हैं, ठीक है। एक दो परसेंट इधर उधर हो सकता है, वो सबसे होता है, आपसे भी होता है। पचहत्तर नंबर का पेपर होता है, आप कहीं से भी पढ़ के आइए, हमसे ही ना पढ़िए, किसी से पढ़ लीजिए, आप चाहे रेगुलर क्लास कर लीजिए, पचहत्तर में से पचहत्तर ला पाएंगे? नहीं पा ला पाएंगे, नहीं ला पाएंगे ना, दो चार नंबर कम रह जाएंगे। सेम उसी तरह ऐसे प्रोसेस होता है कि भैया हम अपना हंड्रेड परसेंट देते हैं, उसमें से आप हंड्रेड तो नहीं ला पाएंगे, लेकिन उसमें से नब्बे पंचानबे तो ला ही सकते हैं ना, तो ऐसे समझ लीजिए। उसके बाद अगला क्वेश्चन है भैया कि सामाजिक जीवन में सहयोग के महत्व को बताइए। ये इतना महत्वपूर्ण नहीं है तो आप इसे इग्नोर भी कर सकते हैं मेरे अकॉर्डिंग, एग्जाम के नज़रिए से। प्रतिस्पर्धा ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एक क्वेश्चन फंसेगा प्रतिस्पर्धा से जुड़ा, तो ये क्वेश्चन कह रहा है कि प्रतिस्पर्धा, जो प्रतिस्पर्धा है इसके स्वरूपों के बारे में बताइए। तो ध्यान रखेंगे एक प्रमुख विद्वान है जिनका नाम है गिलिन, ठीक है, और गिलिन, इन्होंने प्रतिस्पर्धा के चार स्वरूप बताए हैं। तो पहला है आर्थिक, यहाँ पर तो हाँ एक मिनट एक मिनट एक मिनट, ओके, यहाँ पर तीन ही है लेकिन हाँ नीचे है शायद, हाँ ओके, चार बताए हैं, चार के बारे में यहाँ पर एक मिनट पहले इसको हम समझ लेते हैं फिर आपको बता रहे हैं। तो इसकी तीन है, पहला है प्रतिस्पर्धा आर्थिक स्पर्धा, दूसरा है सांस्कृतिक स्पर्धा, तीसरा प्रजातीय स्पर्धा। फिर इसके अंतर्गत कुछ चार स्वरूप भी हैं, ठीक है, उनके बारे में यहाँ पर जातीय ठीक है, प्रतिस्पर्धा है और राजनीतिक प्रतिस्पर्धा है और अंतर्राष्ट्रीय प्रतिस्पर्धा है, धार्मिक प्रतिस्पर्धा है। इसके बारे में कुछ आपको डिटेल में नहीं तैयार कर लेना, बेसिक चीज़ें तैयार कर लेना, क्योंकि ये बहुत ही आता है एग्जाम में लेकिन कम देखने को मिलता है। संघर्ष से भी जुड़ा क्वेश्चन और प्रतिस्पर्धा, ये दोनों क्वेश्चन अभी जो ऊपर मॉडल पेपर मैंने दिखाया था उसमें पूछा गया था, ठीक है। तो आप लोग इसको भी तैयार कर सकते हैं। संघर्ष से जुड़ा एक क्वेश्चन आपके चाहे अति में आए, चाहे लघु में आए, चाहे दीर्घ में आएगा जरूर। तो संघर्ष के बारे में पढ़ लेते हैं, छोटी सी परिभाषा कि जो संघर्ष है यह भी असहयोगी सामाजिक प्रक्रिया का एक प्रकार है। यह मौलिक, यह मौलिक रूप से असहगामी एवं सार्वभौमिक सामाजिक प्रक्रिया है। संघर्ष प्रत्येक समाज और काल में अधिक मात्रा, मतलब कि संघर्ष जो है प्रत्येक समाज और काल में अधिक मात्रा में पाया जाता है। सामाजिक संबंधों में भी संघर्ष हमेशा मौजूद मौजूद रहता है। जब कोई व्यक्ति या समूह अपने किसी लक्ष्य की प्राप्ति के लिए विरोधी व्यक्ति को हानि पहुंचाने, नष्ट करने, उसके हितों को चोट पहुंचाने का प्रयत्न करता है तो उसे संघर्ष कहते हैं, ठीक है। और संघर्ष में सख्त हिंसा तथा प्रतिकार का सहारा लिया जाता है, ठीक है। पावर का, हिंसा का, लड़ाई करके भी, ठीक है, और प्रतिहार का सहारा भी लिया जाता है संघर्ष में। तो इस प्रकार बेसिक से परिभाषा लिखेंगे, ठीक है। तो आपको हेल्पफुल क्वेश्चन है, हमेशा नहीं रिपीट होता, लेकिन फंस जाएगा तो अच्छी बात है, अदरवाइज इग्नोर भी कर सकते हैं। ऊपर दोनों की परिभाषाएं थी संघर्ष और प्रतिस्पर्धा की, अब यहाँ पर दोनों में डिफरेंस आपको तैयार कर लेना, ठीक है, यानी कि अंतर, ये भी एक बार ध्यान देंगे जरूर, ठीक है। उसके बाद प्रतिस्पर्धा के प्रमुख विशेषताएं, ठीक है, तो इन दोनों के बारे में आपको तैयार कर लेना है कुल मिला के, ठीक है। क्या पता फंसी जाए, नब्बे परसेंट है उम्मीद की आएगा। सतमीकरण, ठीक है, से क्या तात्पर्य या क्या मतलब, ये कभी कदार आता, हमेशा नहीं आता, तो आप पढ़ भी सकते हैं, इसको इग्नोर भी कर सकते हैं, ठीक है। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि मानव जीवन में सामाजिक मूल्यों का क्या महत्व है, ठीक है। तो ये गारंटी वाला क्वेश्चन नहीं है, लेकिन सत्तर प्रतिशत उम्मीद है कि फंस सकता है एग्जाम में, ठीक है। तो ये भी उत्तर आप तैयार कर सकते हैं। ओके, सामाजिक मूल्यों का वर्गीकरण कितने भागों में किया गया है, ठीक है। तो छः मतलब किसके प्रकार हैं, तो पहला है बौद्धिक तथा सैद्ध, ठीक है, सैद्धांतिक मूल्य, और दूसरा है आर्थिक अथवा व्यवहारिक मूल्य, सौंदर्यबोधी मूल्य, सामाजिक अथवा पार्थोवादी मूल्य, राजनीतिक अथवा सत्ता संबंधी मूल्य, और छठवां है धार्मिक अथवा रहस्यात्मक मूल्य। तो ये कुछ छह प्रकार के सामाजिक मूल्य के वर्गीकरण हैं या फिर प्रकार हैं, और ये जो प्रकार हैं वो स्पेंगर एक विद्वान हैं, इन्होंने माने हैं। तो आप लोग अगर प्रश्न आएगा तो इसी तरह लिख दीजिएगा, ठीक है। सामाजिक गतिशीलता, जो कि एक भी ऐसी परीक्षा छूटी नहीं है जिसमें ये प्रश्न आया हो था। अभी 2024 का जो मॉडल पेपर मैं ऊपर आपको दिखा रहा था, जो कि दो तीन दिन पहले हुआ है, उसमें भी ये प्रश्न पूछा गया था, ठीक है। उससे पहले भी पूछा गया था, अभी दो तीन दिन पहले पेपर हुआ उसमें भी पूछा गया। आपकी भी अच्छा लगी तो उसमें भी आएगा ही आएगा, ठीक है। तो सामाजिक गतिशीलता का प्रभाव सामाजिक संगठनों पर पड़ता है, ठीक है। किस पे पड़ता है? सामाजिक संगठन, यानी कि जो समाज में संगठन बनाए जाते हैं उन पे पड़ता है। यानी कि जैसे कि कई लोगों को मिला के ग्रुप बनाया जाता है, तो ग्रुप कई सारे ग्रुपों के लोगों को मिला के एक संगठन तैयार किया जाता है, ठीक है। तो समाज समाज की जो गतिशीलता है, जिसका इम्पैक्ट है, वो समाज के संगठनों पर पड़ता है। गतिशीलता वैयक्तिक एवं प्रतियोगिता की भावना को विकसित करती है। सामाजिक गतिशीलता प्राथमिक समूहों की संरचना को विघटित करती है, जबकि द्वितीयक समूह पर इसका प्रभाव कम पड़ता है। सामाजिक गतिशीलता व्यक्ति को उच्च परिस्थिति प्राप्त करने एवं प्रतिस्पर्धा के लिए प्रेरित करती है। सीमांत मानव एवं संदर्भ समूह की धारणाएं परस्पर संबंधित हैं और आधुनिक प्रौद्योगिकी समाजों में सामाजिक गतिशीलता का परिणाम है। तो सामाजिक गतिशीलता शब्द से ही आप लोग समझ रहे होंगे, सामाजिक गतिशीलता मतलब कोई समाज है या फिर समाज में जो रहने वाले ग्रुप हैं, संगठन हैं, उनका गति मतलब कि उनके विकास के लिए, ठीक है, समाज गति कर सके, समाज उन्नति कर सके, ठीक है, और वो लगातार चलती रहे, ठीक है, गतिशीलता, ठीक है, तो उसके बारे में क्वेश्चन है। हालांकि आपको ये परिभाषा समझ में आई तो इस तरह तैयार कर लीजिएगा, अदरवाइज इसका उत्तर आप लोग मतलब कि क्वेश्चन डालेंगे इंटरनेट पे तो उत्तर आ जाएगा, तो वहां से पढ़ लीजिएगा। कुल मिला के इसका उत्तर आपको तैयार करके जाना ही जाना है, ये प्रश्न हंड्रेड परसेंट फंसेगा, ठीक है, ओके। अब अगला प्रश्न है कि समाजशास्त्र को या फिर समाजशास्त्र से आप क्या समझते हैं या फिर आपका क्या आशय है, परिभाषा दीजिए। और समाज को, समाजशास्त्र को समाज के अध्ययन के रूप में परिभाषित किया जा सकता है, इस कथन की विवेचना कीजिए। तो चलिए इसके बारे में थोड़ा जानते हैं, ठीक है। तो उत्तर आपको लिखना है कि मनुष्य ने अब तक स्वयं के अध्ययन के प्रति कम रुचि रखी है, मतलब कि अपने आप को अध्ययन करने का समय नहीं है उसके पास, ना अपने आप को अध्ययन करने के पास उसको मतलब अध्ययन करने का इंटरेस्ट है। जैसे कि आप अपने आप को अध्ययन करें, समय नहीं आपके पास, बहुत ही कम रुचि रखती है, मतलब कि आप लोग रखते हैं, करते हैं अध्ययन करने के प्रति, लेकिन कम रुचि है। प्रारंभ में उसने स्वयं से भिन्न वस्तुओं एवं घटनाओं के अध्ययन में अधिक रुचि प्रदर्शित की है, मतलब कि अपने आप को अध्ययन करने में बहुत ही कम इंटरेस्ट और रुचि दिखाई है। बट कोई चीज़ है, मान लीजिए कि उसने स्वयं से विभिन्न वस्तुएं बनाई हैं या देखी हैं, या फिर कोई घटना घटते हुए देखी या फिर घटनाएं जो घटी हैं उनके अध्ययन पे वो अधिक रुचि प्रदर्शित करता है, फिर अधिक रुचि दिखाता है उसके बारे में, ठीक है। इस बात को ध्यान रखेंगे। जैसे कि एग्जाम्पल के रूप में हम कुछ चीज़ ले लेते हैं, ध्यान से सुनेंगे आप सभी, कि मान लीजिए कि आपके घर में कोई मामला हो गया, एग्जाम्पल के रूप में मान लीजिए कि आपके घर में चोरी हो गई, छोटी बेसिक चीज़ ले लेते हैं, चोरी हो गई, तो आप क्या करेंगे? अपने आप अपने घर में चोरी हो गई तो आप कहेंगे कि हाँ भाई चोरी तो हो गई, बहुत समस्या आएगी, तो उसके बारे में आप चलेंगे ठीक है भाई कुछ दिन के बाद। लेकिन अगर किसी आपके पड़ोस में किसी और के यहाँ कोई चोरी हो गई, घटना घट गई, तो आप लोग क्या करेंगे ना, अरे उसकी यहाँ चोरी हो गई, जहाँ जाएंगे वहाँ बताएंगे अरे चोरी हो गई, अरे फिर वो उसके यहाँ ऐसे चोरी हो गई, उसके वहाँ वैसे चोरी हो गई, उसकी गलती थी, ए, उनके घर वालों की गलती थी क्योंकि वो, वो उसमें लोक नहीं लगाए थे, ऐसे वैसे, ये बातें जो ना आप लोग फैला देंगे, लेकिन अपनी घर की जो बात होगी उसको आप इतना नहीं फैलाएंगे, लिमिटेड रखेंगे कि अरे गलती हो गई कोई बात नहीं। तो इस तरह इसको समझिए, ओके। इसी कारण प्राकृतिक विज्ञान के विषयों की व्यवस्थित स्थापना, इसी कारण प्राकृतिक विज्ञान के विषयों की व्यवस्थित स्थापना पहले हुई है, जबकि सामाजिक विज्ञान उस क्रम में बाद में आए हैं। मतलब कि समाजशास्त्र या सामाजिक विज्ञान जो है ये आप सभी को मालूम है कि सभी शास्त्रों के बाद आया है, ये लेटेस्ट शास्त्र है या लेटेस्ट विज्ञान है। समाजशास्त्र अब तक विकसित सामाजिक विज्ञानों की श्रृंखला में अंतिम कड़ियों में से एक है। जैसे कि मैं आपको बात करूं कि जैसे आपने अर्थशास्त्र देखा, मानव शास्त्र देखा, शिक्षा शास्त्र देखा, राजनीतिक शास्त्र देखा, इन मानव शास्त्र देखा, ठीक है, और जितने भी शास्त्र हैं, ठीक है, उनमें सबसे बाद में जो अभी रिसेंटली यानी कि सबसे बाद में जो आया है वो समाजशास्त्र है, यानी कि रिसेंटली में, ठीक है, ठीक है। पहले अर्थशास्त्र, राजनीतिक शास्त्र, शिक्षा शास्त्र, ये सब शास्त्र, मानव शास्त्र, ये सब आ चुके थे, ठीक है। उसके बाद में ये समाजशास्त्र आया, मतलब कि अभी सबसे लेटेस्ट और नया है, ठीक है, अन्य शास्त्र के तुलना में समाजशास्त्र। तो ये प्रश्न यही कह रहा है, ठीक है, यहाँ पर। उसके बाद कुछ परिचय लिखेंगे कि समाजशास्त्र का विकास एक विशिष्ट विषय के रूप में सन 1938 से प्रारंभ हुआ। यानी कि जैसे कि आप इस समय समाजशास्त्र का आपका सब्जेक्ट है, आप समाजशास्त्र पढ़ने लगे, तो क्या हुआ कि जब शुरुआत में किसी भी यूनिवर्सिटी में या फिर किसी भी कॉलेज में, स्कूल में समाजशास्त्र जो सब्जेक्ट है, इसका जो शुरुआत है वो सन 1938 से शुरू की गई। मतलब कि बच्चे पढ़ें, ठीक है, लोग पढ़ें इस सब्जेक्ट को। तो इस सब्जेक्ट को आ, लागू किया गया है 1938 में, ठीक है। जबकि फ्रांस के एक प्रमुख विद्वान है जो कि बहुत ही पॉपुलर है, जिनका नाम है अगस्त काम्टे, ने सर्वप्रथम इस नवीन शास्त्र को समाजशास्त्र नाम दिया, ठीक है। क्या दिया था? सबसे पहले समाजशास्त्र का जो नाम था वो नवीन शास्त्र था, ठीक है, इस बात को ध्यान रखेंगे। इसी कारण काम्ट को अगस्त, ठीक है, काम्ट को समाजशास्त्र का जनक यानी कि फादर ऑफ sociology कहा जाता है, ठीक है। आपको कई बार प्रश्न देखने को मिला होगा कि समाजशास्त्र के पिता या फादर ऑफ sociology कौन है, तो वहाँ पर आपको सिलेक्ट करना रहता कि अगस्त काम्टे जी हैं, ठीक है। तो इन्होंने सबसे पहले इसको नवीन शास्त्र नाम दिया था, फिर धीरे धीरे इसको समाजशास्त्र नाम पड़ा, ठीक है। और समाजशास्त्र का एक पृथक विषय के रूप में अध्ययन विश्व में सर्वप्रथम संयुक्त राज्य अमेरिका में 1876 में, फ्रांस में अठारह में, ग्रेट ब्रिटेन में 1907 में एवं भारत में 1914 से प्रारंभ हुआ। यानी कि जो समाजशास्त्र एक सब्जेक्ट के रूप में, एक विषय के रूप में इसको लोग पढ़ें, अध्ययन करें, समझें, ठीक है ठीक है, इसकी जो सबसे पहले शुरुआत पढ़ने की, अध्ययन करने के विषय के रूप में ये सबसे पहले अमेरिका में 1876 में हुई, ठीक है, उसके बाद फ्रांस में अठारह सौ नवासी में हुई, उसके बाद ग्रेट जो ब्रिटेन देश है उसमें 1907 में हुई, उसके बाद में 1914 से समाजशास्त्र भारत में एक सब्जेक्ट के रूप में शुरू हुआ था। इस बात को ध्यान रखेंगे, बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन है। इसके बारे में इसी प्रश्न से आपको कई सारे प्रश्नों के उत्तर क्लियर हो रहे हैं अति लघु उत्तरीय के, ठीक है, ध्यान रखेंगे। तो इसी प्रकार इसका उत्तर लिखेंगे, बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन एग्जाम के लिए ध्यान रखेंगे। उसके बाद समाजशास्त्र का शाब्दिक अर्थ आप लोग सभी जानते हैं, ठीक है, ये समाजशास्त्र सोशियोलॉजी दो शब्दों से मिलकर बना है, जिसमें से, ठीक है, सोशियस लैटिन भाषा से है जिसका अर्थ है, ठीक है, यानी कि सोशियस दो शब्द है, लैटिन भाषा से है जिसका अर्थ है समाज, ठीक है, ओके। और जो लोगस है ये ग्रीक भाषा का है, इसका जो अर्थ है ये है शास्त्र या फिर विज्ञान, इस बात को ध्यान रखेंगे, ठीक है। तो समाजशास्त्र दो शब्दों से मिलकर बना है, ठीक है, समाज और लोगस, और अगर इंग्लिश में बोले तो सोशियस, ठीक है, सोशियस प्लस लोगस, ठीक है, सोशियस प्लस लोगस दो शब्दों से मिलकर बना है और दोनों जो शब्द हैं वो अलग अलग भाषा के हैं। पहला लैटिन भाषा का है और दूसरा जो है वो ग्रीक भाषा का, इस बात को ध्यान रखेंगे, ठीक है। परिभाषा भी पढ़ लेंगे, महत्वपूर्ण है, अलग अलग विद्वानों ने इसकी परिभाषा अलग अलग तरीके से बताई है। जैसे कि एक प्रमुख विद्वान है जिनका नाम वार्ड है, इन्होंने कहा कि समाजशास्त्र समाज का एक विज्ञान है, बस इतना ही परिभाषा दे दीजिए, दे दी है। तो इस प्रकार लिखेंगे, इसका उत्तर बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन है। और अगला प्रश्न ये वाला भी ऊपर मॉडल पेपर, मतलब कि ऊपर जो क्वेश्चन पेपर दिखा रहा था उसमें क्वेश्चन पूछा भी गया था कि समाजशास्त्र तथा अर्थशास्त्र में संबंध बताइए, ठीक है। आप मॉडल पेपर देखेंगे उसमें पता चल जाएगा। तो ये भी वो बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन कई बार फंस चुका था, इसका भी उत्तर तैयार कर लेंगे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि समाजशास्त्र तथा मानव शास्त्र राजनीतिक शास्त्र में संबंध की विवेचना कीजिए। ये वाला प्रश्न और वो वाला प्रश्न, ये वाला ऊपर वाला, ये दोनों तैयार कर लीजिएगा। मैं 100% गारंटी के साथ बोल रहा हूँ, आपके कम से कम 10 नंबर से 12 नंबर पक्के हो गए, बस दो प्रश्न का उत्तर तैयार करने से, ठीक है, क्योंकि इन सभी में आपको डिफरेंस और संबंध तैयार कर लेना है, बस पक्के आपके पूरे पूरे नंबर 10 से 12। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है कि समाज को परिभाषित कीजिए, समाजशास्त्र को नहीं परिभाषित कीजिए, समाज को परिभाषित कीजिए, ठीक है, उसकी विशेषताएं बताइए, ये भी महत्वपूर्ण प्रश्न है, ध्यान रखेंगे, ठीक है। तो इसमें बहुत सारे क्वेश्चन हैं जो कि आपके एग्जाम के नज़रिए से बहुत ही महत्वपूर्ण है। वीडियो ज़्यादा लंबी ना हो इसलिए यहाँ पर हम डिसकंटिन्यू करेंगे, ठीक है। जो जो मैंने प्रश्न बताया इनको जरूर तैयार कर लेंगे। बाकी मैं आपको एक ट्रिक बता रहा हूँ, ध्यान से सुन लीजिए। एक मॉडल पेपर 2024 का जो कि अभी मैं आपको दिखा रहा था, क्वेश्चन पेपर मॉडल पेपर जो कि परसों पेपर हुआ है, उसमें जितने भी क्वेश्चन दिए गए हैं उन सभी का उत्तर इसी मॉडल पेपर में, ये पीडीएफ जो है ना इसी में मिल जाएगा। तो सिर्फ और सिर्फ उन्हीं प्रश्नों को आपको तैयार कर लेना है, बाकी जो जो अभी तक मैंने प्रश्न बताए इनको तैयार कर लेना, बस आपको सफलता आपकी पक्की। और ये पीडीएफ मतलब क्वेश्चन जो पीडीएफ मतलब कि ये पीडीएफ क्वेश्चन आंसर वाली पीडीएफ प्लस उस क्वेश्चन पेपर की पीडीएफ हम आपको Telegram पे और व्हाट्सएप पे दोनों पे अटैच कर दे रहे हैं, और ज्वाइन हो जाइए, लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, और हमें मैसेज कर दीजिएगा और हम आपको पीडीएफ तुरंत उठा के दे देंगे, ठीक है।
और जब पेपर हो जाएगा तो क्वेश्चन पेपर भी सेंड कर दीजिएगा। जय हिंद।